एक्सीडेंट हो गया। हमारा एक जो ब्रह्मोस मिसाइल है ये मिसफायर करके पाकिस्तान की धरती के अंदर चला गया और वहां पे इसने हिट किया। फॉर्चुनेटली किसी को ना इंजरी आई है ना किसी की यहाँ पर जान गई है। अब क्वेश्चन देखिए इसके बाद यहाँ पर यह उठा है कि ब्रह्मोस मिसाइल जो मिसफायर करके पाकिस्तान में चला गया, इसकी रिवर्स इंजीनियरिंग नहीं हो सकती क्या? अगर पाकिस्तानीज यहाँ पर कुछ जो पार्ट्स हैं, बाय द वे ये हाल हुआ था ब्रह्मोस मिसाइल का जब इसने हिट किया था पाकिस्तान को, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने इसको छुआ तक नहीं, उन लोगों को पता भी नहीं था कि what hit them. BrahMos supersonic speed से आया और इसने रैंडमली आप कह लीजिए मियां चानू जो पाकिस्तान का एक पंजाब प्रोविंस में एरिया है, यहाँ पे इस इलाके को इसने हिट कर दिया। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि इस मलबे से क्या पाकिस्तान कुछ रिवर्स इंजीनियरिंग कर सकता है, कुछ पार्ट्स यहाँ पे क्या पाकिस्तान कॉपी कर सकता है? और क्योंकि पाकिस्तानी तो यहाँ पर ये क्लेम कर रहे हैं कि देखिए हम इसको करेंगे अब रिवर्स इंजीनियर, ये हम लेके जाएंगे चाइना के पास, चाइना के साथ मिलकर हम खुद का एक ब्रह्मोस बना देंगे, तो इज इट रियली पॉसिबल? तो यहाँ पर मैं ये कहूंगा कि जिन लोगों का यहाँ पर कंसर्न है कि क्या ब्रह्मोस की रिवर्स इंजीनियरिंग करके, मतलब कि ब्रह्मोस कैसे बनाया गया है, ब्रह्मोस का डिजाइन क्या है, ये सब चीजें कॉपी करके पाकिस्तान क्या खुद का मिसाइल बना सकता है या नहीं, ये कंसर्न अपनी जगह जेन्युइन है। मैं ये नहीं कहूंगा कि जो लोग यहाँ पर ये क्वेश्चन रेस कर रहे हैं उनका क्वेश्चन गलत है, क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री रही है मिसाइल्स को रिवर्स इंजीनियर करने की। इसका एक आपको एग्जाम्पल मिलेगा टोमाहॉक मिसाइल से। ये यूएस मेड मिसाइल है, ये एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है, यूएस आज भी इसको यूज करता है। और सबसोनिक मिसाइल का मतलब ये होता है कि इसकी स्पीड वन मार्क से कम है। वन मार्क मतलब कि स्पीड ऑफ साउंड, अगर आपकी मिसाइल की स्पीड है मार्क टू तो मतलब कि आप स्पीड ऑफ साउंड के दो गुना जरा तेज जा रहे हैं। तो subsonic missile speed of sound से भी कम होता है। सबसोनिक के बाद आता है ट्रांसोनिक, ट्रांसोनिक के बाद आता है सुपरसोनिक। ब्रह्मोस मिसाइल इस कैटेगरी में बिलोंग करता है। तो ब्रह्मोस से काफी हल्के दर्जे का मिसाइल है टोमाहॉक। अब इंटरेस्टिंग बात देखिए, 1998 में यूएसए ने टोमाहॉक मिसाइल बहुत सारे बरसाए अफगानिस्तान पर अलकायदा को टारगेट करने के लिए। ये दौर था बिल क्लिंटन का। उस वक्त पाकिस्तान ने चुपचाप एक टोमाहॉक मिसाइल जो एक्सप्लोर नहीं किया था, जो बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था, आपके लीजिए कुछ वहां पे माल फंक्शन हो गया होगा, कुछ ग्लिच आ गया होगा, वो मिसाइल बिल्कुल प्रॉपर कंडीशन में पाकिस्तानी आर्मी को मिल गया अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर पे। इन्होंने चुपचाप वहां से ये मिसाइल उठा लिया, ये ले गए पाकिस्तान में, रावलपिंडी में, यहाँ पर इसकी रिवर्स इंजीनियरिंग करी और फिर पाकिस्तान ने खुद का एक टोमाहॉक जैसा मिसाइल बना लिया। ये मैं नहीं कह रहा, ये पाकिस्तान के फॉर्मर पीएम नवाज शरीफ खुद कह चुके हैं। मैं चाहता हूं जिनकी जो वीडियो है ये आप सुने।
ये जो मिसाइल्स हैं, आधे मिसाइल्स तो माशाल्लाह मैंने अपने अल्लाह के फजल करम से तैयार करवाए और ये जो टॉम टॉम हॉक है जो है, वो भी माशाल्लाह नवाज़ शरीफ ने बनवाया था और वो भी बलोचिस्तान से हम लेके आए थे जब क्लिंटन ने अफ़गानिस्तान पे रॉकेट चलाए थे, मिसाइल गिराए थे। एक साबित मिल गया, उसको हमने अपना आगे लेके आए, उसको उसकी बैक इंजीनियरिंग हुई, उसको हमने बना दिया। यार कुछ छोटी मोटी खदमात नहीं है हमारी भाई, और हमें फ़ख्र है कि हमने ये खिदमत की है और आइंदा भी करते रहेंगे जी।
Cruise missile cruise missile.
Cruise cruise मैं टॉम हॉक कह रहा हूँ, क्रूज़ मिसाइल की बात कर रहा हूँ। और वो हमारा बलोचिस्तान में, अफगानिस्तान में था, गिर बलोचिस्तान में गया, हमने जाके पकड़ लिया उसको।
और अगर आप सोच रहे हैं कि अमेरिकन मिसाइल को कॉपी करके उसको रिवर्स इंजीनियर करके पाकिस्तान ने कौन सा खुद का मिसाइल डेवलप किया, तो इन्होंने डेवलप किया बाबर। बाबर पाकिस्तान का क्रूज मिसाइल है। ये एक सबसोनिक स्पीड वाला क्रूज मिसाइल है। इसकी जो मैक्सिमम रेंज पाकिस्तान क्लेम करता है 900 किलोमीटर के आसपास की है। इंडिया के पास ऑब्वियसली इस मिसाइल को रोकने के लिए बहुत सी ऑप्शंस हैं। बराक एट है, हमारे मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स हैं, उसके अलावा एस फोर हंड्रेड अब और आ चुका है। तो हालांकि अब देखिए, कल को अगर हमको क्विक अटैक करना हो पाकिस्तान पे, लाइक फास्ट, तो सबसे पहले हम यूज करेंगे ब्रह्मोस मिसाइल को। पाकिस्तान अपनी तरफ से फास्ट अटैक के लिए मोस्ट प्रोबेबली यूज करने वाला है बाबर को, क्योंकि बाबर इनका प्राइमरली फास्टेस्ट मिसाइल है। और काफी बार मुझे याद है, मैं 2015-16 के आसपास जब बाबर के बारे में पढ़ता था, इस मिसाइल को स्टडी करता था, डायमेंशन स्टडी करता था, मुझे लगता था कि बहुत ज़्यादा इसकी सिमिलैरिटी है यूएस के टॉमहॉक मिसाइल से। बट uh, बाद में ऑफकोर्स नवाज शरीफ ने जब ये बात क्लियर कर दी कि literally we copied the US missile और फिर हमने यहाँ पे अपने खुद के मिसाइल बनाए हैं, तब समझ में आता है कि मोस्ट प्रॉब्ली बाबर मिसाइल एक uh, आप कह लीजिए हल्की कॉपी है यूएस के टॉमहॉक मिसाइल की। ना मुझे यहाँ पर यह ऐड करना होगा कि पाकिस्तान के फॉर्मर पीएम ने तो ये क्लेम कर दिया कि रिवर्स इंजीनियरिंग करी थी यहाँ पे इन्होंने, मगर जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, मतलब कि जो इनकी अभी आर्मी काफ़ी हद तक पावर में है इमरान खान के साथ, इन्होंने यहाँ पर यह क्लेम किया कि देखिए ऐसा कुछ नहीं है कि टॉमहॉक मिसाइल हमको बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में मिला हो। ये जो नवाज शरीफ वाली बात है ये हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है। तो पाकिस्तान की बिल्कुल एक हिस्ट्री रही है कॉपी करने की इन सब मिसाइल्स को, पाकिस्तान तक ही एक कंटेंट एक्साइटमेंट है। और उस केस में भी देखो जो हाल हुआ है ना ब्रह्मोस का, ये मलबा देखकर मुझे लगता नहीं है कि पाकिस्तान ज्यादा कुछ रिवर्स इंजीनियर कर पाएगा। जो पाकिस्तान को मिसाइल मिला था टॉमहॉक मिसाइल बहुत ज्यादा बढ़िया कंडीशन में था कंपेयर टू ब्रह्मोस, तो उसको इन लोगों ने कर लिया था रिवर्स इंजीनियर। इस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर पाकिस्तान कुछ कर नहीं पाएगा। फिर एक और एस्पेक्ट यहाँ पर यह भी है कि ब्रह्मोस मिसाइल की स्पेशलिटी सिर्फ इसकी बॉडी में नहीं है, इसका सॉफ्टवेयर भी बहुत ज्यादा स्पेशल है। तो सॉफ्टवेयर पाकिस्तान के हाथ का भी लगेगा नहीं, जिस तरीके से इसको लॉन्च करना होता है वो भी अपने आप में एक टेक्निक है। तो इस पर्टिकुलर केस में पाकिस्तान ना इसको खुद रिवर्स इंजीनियर कर पाएगा, ना चाइना को ज्यादा इनकी हेल्प करने वाला है। चाइना ने एक बार, वैसे मैं आपको बताऊं, एक इन्होंने अनोखा काम ये किया था कि आज से कई साल पहले जब यूएसए ने यूरोपियन कंट्रीज के साथ सर्बिया की बॉम्बिंग करी थी, उस वक्त सर्बिया ने जब यूएस का एक F one one seven plane down कर दिया था, मतलब कि इसको हिट कर दिया था अपने एयर डिफेंस सिस्टम से, उसके बाद चाइना के स्पाइज ने यहाँ पे आके इस एयरक्राफ्ट का जो रेडार है ये चोरी कर लिया था और उस रेडार को बाद में चाइना ने यूज किया है अपने J twenty stealth fighter jet में। तो यहाँ पर आप ये भी कह सकते हैं कि हो सकता है कि ब्रह्मोस का कोई छोटा सा कुछ पार्ट इनको यहाँ पे मिल जाए, उससे ये कुछ इंस्पायर हो जाए, कुछ कॉपी कर ले। देखिए अगर अंदर कुछ इनको कोई चिप मिलती है, कुछ अगर इनको मिलता है यहाँ पे छोटा सा पार्ट, उसको ये कॉपी करने की कोशिश करते हैं, may be may be at best मैं कहूँगा वर्स्ट के सिनेरियो में फाइव से लेकर टेन परसेंट के आसपास इनकी कुछ प्रोग्रेस हो सकती है, बट ओवरऑल इतनी कम इंफॉर्मेशन से ये खुद का सुपरसोनिक मिसाइल डेवलप नहीं कर पाएंगे।